हेलो फ्रेंड्स, मैं अमित कुमार और प्रो trading एकेडमी की trading साइकोलॉजी video series में आप सभी को मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, ये जो है intraday trading mistakes का Part-4 Video है। तो चलिए देख लेते हैं आज का डिस्कशन टॉपिक क्या-क्या है। तो दोस्तों, पहला जो डिस्कशन टॉपिक है वो आप देख पा रहे हो कि ये Part-4 Video है। तो हम लोग नंबर 20 से लेकर नंबर 25 तक जो intraday trading mistakes है उसके बारे में यहाँ पे बात करेंगे। अगर आप 1 टू 19 देखना चाहते हैं तो आप इसका पहला जो पार्ट है, मतलब पहला जो 3 पार्ट है वो पार्ट देख लीजिए। वहाँ पे मैंने जो है 1 टू 19 तक, मतलब 19 जो है intraday trading mistakes के बारे में बात किया है। ये जो है लास्ट पार्ट है, तो हम लोग यहाँ पे नंबर 20 से लेकर 25 तक बात करेंगे। तो दोस्तों, दूसरा जो पॉइंट हम लोग इसके अंदर देखेंगे कि ये सब जो trading mistakes है, तो 90% जो फेल्ड ट्रेडर्स होते हैं वो ये सब मिस्टेक्स क्यों करते हैं। क्योंकि दोस्तों, जब तक आपको वो रीजन पता नहीं होगा कि ये सब मिस्टेक्स वो क्यों करते हैं, तब तक ये मिस्टेक होता ही रहेगा। तो रूट कॉज एनालिसिस जो होता है यही करेक्शन का पहला स्टेप होता है, वही हम लोग देखेंगे। और जो थर्ड चीज देखेंगे कि how to avoid those trading mistakes, मतलब हम लोग जो trading mistakes है ये सबको हम लोग अवॉइड करने के लिए क्या-क्या चीज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए और देर ना करते हुए हम लोग आज शुरू करते हैं हम लोग का आज का डिस्कशन जो है intraday trading mistakes Part-4। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले कृपया इस डिस्क्लेमर को पढ़ लीजिए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। और एक बात है दोस्तों कि stock market जो है ये एक बहुत ही रिस्की बिजनेस है। आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बात किए बिना कोई भी पैसा stock market में मत लगाइए, क्योंकि आप जो भी पैसा लगाएंगे उसका रिटर्न का कोई गारंटी stock market में नहीं होता है। तो stock market में पैसा लगाने से पहले आप ज़रूर अपने फाइनेंशियल एडवाइजर या फाइनेंशियल प्लानर से एक बार कंसल्ट कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, हम लोग वीडियो में आ गए हैं। अभी हम लोग शुरू करेंगे हम लोग का जो नंबर ट्वेंटिएथ मिस्टेक है, मतलब जो हम लोग का आज का पहला मिस्टेक है उसके बारे में चर्चा शुरू करेंगे। तो फ्रेंड्स, जो नंबर 20 मिस्टेक है वो है do not set any daily profit और लॉस target. मतलब जो मैक्सिमम लोग होते हैं दोस्तों, मैक्सिमम जो लॉस मेकिंग ट्रेडर्स होते हैं वो कभी भी अपना एक डेली लिमिट सेट नहीं करते हैं कि डेली मुझे कितना प्रॉफिट चाहिए या कितना लॉस होने से मैं जो है trading को बंद कर दूंगा। आप अगर मेरा टेलीग्राम चैनल में जाएंगे तो आपको दिखेगा कि मैं वहाँ पे दिन में एक या दो ट्रेड ही करता हूँ, उससे ज़्यादा कभी नहीं करता हूँ, कितना भी अच्छा market हो जाए, कितना भी ट्रेंडिंग market हो जाए, क्योंकि मेरा जो है एक डेली लिमिट सेट रहता है कि मैं इतना ही जो है प्रॉफिट करूँगा या इतना लॉस करूँगा। अगर वो प्रॉफिट मुझे आ जाता है या वो लॉस जो है वो मुझे हो जाता है, उसके बाद मैं कोई भी ट्रेड उस दिन और नहीं करता हूँ। तो फ्रेंड्स चलिए देख लेते हैं कि ये मिस्टेक जो है लोग क्यों करते हैं। तो पहला जो रीजन है दोस्तों जो मुझे लगा है सबसे बात करके, वो है they dream to make big profit in a single day. तो दोस्तों जो मुझे लगा है बहुत सारा लोगों के साथ बात करने के बाद कि जो इंट्राडे ट्रेडर्स होता है उन लोगों का एक ही लक्ष्य होता है कि मैं एक ही दिन में बहुत सारा पैसा कमा लूंगा। तो इसके चलते हुए वो लोग कोई भी डेली लिमिट सेट नहीं करते हैं कि उन लोगों को कितना प्रॉफिट या कितना लॉस एक दिन में चाहिए। दूसरा चीज है दोस्तों, दे ट्रेड फॉर एक्साइटमेंट, मतलब वो लोग अपनी एक्साइटमेंट के लिए ट्रेड करते हैं। trading जो है इसको एक बिजनेस की तरह नहीं देखते हैं। तो क्या होता है, जो trading होता है ना दोस्तों, ये मतलब उन लोगों के पास ये गैम्बलिंग टाइप का होता है, मतलब इसमें वो लोग एक एक्साइटमेंट देखते हैं, एक थ्रिलर को ढूंढने का कोशिश करते हैं कि मैं market में ट्रेड डाल रहा हूँ, कभी Stop loss हो रहा है, कभी target हो रहा है, या यहाँ पे जा रहा है, वहाँ पे जा रहा है। तो इसमें क्या होता है, उन लोगों को एक अट्रैक्शन होता है कि ये एक थ्रिलर है। लेकिन दोस्तों जो trading है वो थ्रिलर नहीं है, कोई एक्साइटमेंट का चीज़ नहीं है, कोई गैम्बलिंग नहीं है, ये जो है एक कैलकुलेटेड बिजनेस है। तो आपको इसको एक बिजनेस की तरह देखना चाहिए। आपको एक डेली प्रॉफिट डेली लॉस इसके अंदर बांध देना चाहिए कि ये अगर मेरा प्रॉफिट हो गया या इतना लॉस अगर मुझे हो गया तो मैं उस दिन और ट्रेड नहीं करूंगा। तो फ्रेंड्स देख लेते हैं कि इसका जो सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन क्या है। तो पहला सॉल्यूशन यही है कि आपको जो है एक डेली लिमिट सेट करना पड़ेगा। Set a daily profit and loss target. Usually जो मैक्सिमम होता है, जो स्टैंडर्ड होता है कि अगर आपको एक दिन में आपका जो कैपिटल है उसका थ्री परसेंट के आसपास लॉस हो गया या सिक्स परसेंट के आसपास प्रॉफिट हो गया, तो आप जो है आपका trading बंद कर देंगे। तो ये दोस्तों एक स्टैंडर्ड होता है। अगर आपका रिस्क लेने का कैपेसिटी थोड़ा कम है तो आप इसको वन परसेंट और टू परसेंट भी कर सकते हैं। लेकिन मैं जो खुद के लिए मेंटेन करता हूँ वो है कि कभी भी मेरा जो है थ्री परसेंट से ज़्यादा मैं लॉस नहीं करता हूँ एक दिन में, या कभी भी मेरा अगर three to six percent profit मुझे आ जाता है तो मैं उस दिन जो है ट्रेड बंद कर देता हूँ। क्योंकि दोस्तों बीस ट्रेडिंग डे है, अगर आप हर दिन दो दो परसेंट करके भी कमाएंगे तब भी आपका महीने में forty percent return on capital आ जाएगा।
और दोस्तों दूसरा चीज़ है कि आपको जो है trading को एक बिजनेस एज यूजुअल देखना पड़ेगा। trading जो है एंटरटेनमेंट के लिए नहीं होता है, थ्रिलर के लिए नहीं होता है। अगर आपको थ्रिलर ही चाहिए तो आप मूवी देखिए। trading को कभी भी एंटरटेनमेंट या थ्रिलर के लिए मत यूज कीजिए, इसको एक बिजनेस की तरह देखिए। तो फ्रेंड्स चलिए हम लोग जाते हैं ट्वेंटी फर्स्ट जो मिस्टेक है उसके तरफ। दोस्तों जो ट्वेंटी फर्स्ट मिस्टेक है ये है no trading journal, no review, no homework. मतलब जो मैक्सिमम नोविस trader होते हैं वो लोग कभी भी अपने लिए कोई भी trading जर्नल मेंटेन नहीं करते हैं, कोई भी ट्रेड को रिव्यू करने का कोशिश नहीं करते हैं, कोई भी होमवर्क नहीं करते हैं। ये तीनों में से हो सकता है आप एक चीज करते हो, दो चीज नहीं करते हो, या आप दो चीज करते हो और एक चीज नहीं कर सकते हो, या तीनों को तीनों ही नहीं करते हो। तो दोस्तों ये एक लक्षण होता है कि आप जो है एक लॉस की तरफ जा रहे हो, मतलब एक डिजास्टर की तरफ जा रहे हो। trading जर्नल मेंटेन करना बहुत ही जरूरी होता है कि आप कौन सा दिन क्या ट्रेड कर रहे हो, उसका आउटकम क्या हो रहा है। अगर ये नहीं है तो आप महीने के एंड में समझ ही नहीं पाएंगे कि आपने प्रॉफिट किया है या लॉस किया है। और दोस्तों रिव्यू बहुत ज़रूरी है। कोई भी ट्रेड लो, उसमें प्रॉफिट हो या लॉस हो, आपको वो रिव्यू करना ही चाहिए कि आपने ठीक ट्रेड लिया है कि नहीं लिया है। चाहे लॉस हो, लेकिन अगर आप ठीक ठाक ट्रेड लिए हैं तो लॉस को भी एक्सेप्ट किया जा सकता है। लेकिन दोस्तों अगर आपने गलत ट्रेड लिया और उसमें आपका प्रॉफिट हो गया तो वो ट्रेड एक्सेप्टेड नहीं होगा, मतलब आपके पास वो एक्सेप्टेबल नहीं होना चाहिए, क्योंकि ट्रेड जो है वो आपको सही करना है, चाहे लॉस हो चाहे प्रॉफिट हो। और दोस्तों होमवर्क बहुत ही ज़रूरी है। कोई भी दिन ट्रेड करने से पहले उसके पहले वाला दिन आपको जो है जो स्टॉक है सब देख के उसके ऊपर होमवर्क करना ही चाहिए। तो फ्रेंड्स चलिए देख लेते हैं कि ये सब मिस्टेक जो है लोग क्यों करते हैं। तो दोस्तों पहला जो रीजन है जो मैंने देखा है, because beginners do not think stock market as business. क्योंकि दोस्तों जो बिगिनर्स है वो कभी भी stock market को बिजनेस की तरह नहीं देखता है। अगर आप एक दुकान चला रहे हो, आप सोच लो कि आप एक दुकान चला रहे हो, तो आप उसके लिए कोई तो अकाउंट्स मेंटेन करोगे ना कि आपके दुकान में आज कितना सेल हुआ, उसमें आपका कितना प्रॉफिट हुआ, कितना आपका खर्चा हो गया, कितना आपने जो है जिसको काम पे रखा है उसको कितना दिया, या जिसके पास से आप माल लेके आ रहे हो बेचने के लिए उसको आपने कितना पेमेंट किया। तो ये सब हिसाब जो है ये तो आपके पास रहेगा ना अगर आप कोई बिजनेस कर रहे हो। लेकिन दोस्तों बिगिनर्स जो है trading को बिजनेस समझते ही नहीं है।
तो इसलिए वो लोग कोई भी trading जर्नल जो है वो मेंटेन ही नहीं करता है। अगर महीने के एंड में मैं उनको पूछ लूंगा कि भाई आज जो है इस महीने में तेरा कितना trade, मैं ट्रेड वाइज भी नहीं, सिर्फ यही पूछूंगा कि आपका कितना trade सही गया, कितना trade आपका जो है गलत गया है, वो काउंट भी वो बता नहीं पाएगा, क्योंकि उसके पास जो है कोई trading जर्नल होता ही नहीं है। दूसरा जो चीज़ है दोस्तों, they don't know the importance of trade review. यहाँ पे मैंने ऑलरेडी लिख दिया है बोथ प्रॉफिट एंड लॉसेस, इसको मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ दोस्तों कि आपको प्रॉफिट हो या लॉस हो, दोनों trade को रिव्यू करना चाहिए कि आपने जो है सब रूल्स मेंटेन करके ठीक ठाक trade लिया है या नहीं लिया है। अगर आपका गलत trade पे प्रॉफिट हो रहा है तो वो प्रॉफिट भी गलत ही है, आपको बार बार गलत trade में प्रॉफिट नहीं होगा। और अगर आप सही trade में लॉस कर रहे हो तो वो भी परमानेंट नहीं है। तो आपको जो है trading का आपका जो स्टाइल है उसके ऊपर ध्यान देना है, ना कि आपको प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है उसके ऊपर ध्यान नहीं देना है। तो बोथ प्रॉफिट एंड लॉस दोनों trade को आपको रिव्यू करना है। थर्ड जो है, they think that they can make up their trades in live market, so no homework is needed. मतलब मैक्सिमम जो trader होते हैं वो लोग होमवर्क इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि वो लोग यही सोचते हैं कि मैं जो है स्टेज पे मेकअप कर दूंगा, market ओपन होगा उसके बाद मैं स्टॉक सिलेक्शन कर लूंगा, उसमें कोई एक लॉन्ग शॉर्ट का पोजीशन बना लूंगा और उसमें पैसा मेरा आ जाएगा। दोस्तों ऐसा नहीं होता है। stock market में trade करने से पहले आपका जो होमवर्क है वो बहुत ज़रूरी है। आप एक दुकान का ही उदाहरण ले लो कि एक अगर आप एक किराने का दुकान चलाते हो तो आपको देखना तो पड़ेगा ना कि नेक्स्ट डे जो आप बिजनेस करोगे, जो दुकान खोलोगे, आपके पास स्टॉक कितना है, आप क्या-क्या माल वहां पे आपके पास स्टॉक में नहीं है, कौन सा माल जो है आपके पास स्टॉक में है, कौन सा माल ऐसा है जिसका प्राइस जो है इंक्रीज हो गया है, आपको कल से इंक्रीज जो प्राइस है उसमें आपको बेचना है, या ऐसा बहुत चीज है जो आपको देखना पड़ता है। तो trading जो है, trading भी एक बिजनेस है, तो इसमें भी पहला दिन जो है आपको कुछ ना कुछ होमवर्क करना पड़ेगा कि नेक्स्ट डे आपको कैसे trade करना है, तभी जाके आप ठीक ठाक से trade कर पाओगे। तो फ्रेंड्स चलिए देख लेते हैं कि इसका सॉल्यूशन क्या है। तो फ्रेंड्स पहला जो सॉल्यूशन है मैंने ऑलरेडी बोल दिया है, maintain a trading journal so that you can track the performance of every trade you take. मतलब आपको एक trading जर्नल को मेंटेन करना है और वहां पे आप एक ही दिन में जितना trade ले रहे हो उसके पूरा डिटेल्स वहाँ पे होना चाहिए कि कौन सा स्ट्रेटजी से आप ले रहे हो, स्ट्रेटजी के हिसाब से आपने बाई किया है या सेल किया है, कहाँ पे बाई किया, कहाँ पे सेल किया, आपको प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ। आप अगर इतना भी मेंटेन कर लोगे ना तो महीने के एंड में आपका जो है पूरा पिक्चर जो है आपके सामने क्लियर हो जाएगा। दूसरा चीज है दोस्तों, review trading journal to find out which type of trades are giving you most losses. क्योंकि दोस्तों आप बहुत सारा स्ट्रेटजी को फॉलो करोगे तो ऐसा तो नहीं हो सकता है कि सभी स्ट्रेटजी जो है आपको एकदम फुल परफॉर्मेंस देगा। कोई स्ट्रेटजी जो है थोड़ा अच्छा परफॉर्म करेगा, कोई स्ट्रेटजी जो है थोड़ा लोअर साइड में परफॉर्म करेगा। तो आप अगर trading जर्नल को मेंटेन नहीं करते हैं तो वो चीज़ तो आपको पता ही नहीं चलेगा। और अगर आप trading जर्नल मेंटेन करते हैं, मतलब करना शुरू करते हैं, तो आप महीने के एंड में जाके उस trading जर्नल को रिव्यू कीजिए कि कौन सा जो स्ट्रेटजी है सबसे अच्छा आपको प्रॉफिट दे रहा है, तो आप नेक्स्ट मंथ में जो है उसी स्ट्रेटजी में ध्यान दीजिए। और जो स्ट्रेटजी आपको सबसे कम प्रॉफिट दे रहा है या लॉस दे रहा है उसको निकाल के बाहर फेंक दीजिए, उसको नेक्स्ट महीने से जो है करने का जरूरत ही नहीं है। लेकिन ये सारा चीज आपको तब पता चलेगा ना जब आप कोई trading जर्नल को मेंटेन करोगे। और तीसरा जो है दोस्तों, do homework to either eliminate और improve the loss making trades. मतलब दोस्तों आपको पिछले दिन कुछ ना कुछ होमवर्क करना है, देखना है कि क्या चल रहा है मार्केट में, क्या हो सकता है या आज क्या हुआ है। ये सब देखने के बाद आपको जो है आपका जितना लॉस मेकिंग ट्रेड है उसको इम्प्रूव करने का कोशिश करना चाहिए कि मैं इसको इम्प्रूव करूंगा और इसको जो है मैं एक अच्छा स्ट्रेटजी इसमें इम्प्रूव करके थोड़ा मॉडिफिकेशन करके इसको मैं एक प्रॉफिटेबल स्ट्रेटजी बनाऊंगा। तो फ्रेंड्स चलिए हम लोग अभी जाते हैं नेक्स्ट मिस्टेक की तरफ। तो दोस्तों जो नेक्स्ट मिस्टेक है, मतलब ट्वेंटी सेकेंड जो मिस्टेक है वो है itself do not accept mistakes. जो बिगिनर trader होते हैं ना, वो कभी भी अपना मिस्टेक को एक्सेप्ट नहीं करते हैं। कोई भी ट्रेड में उन लोगों का लॉस हो जाता है ना दोस्तों, तो उन लोगों का मन में यही होता है कि मैं ठीक था, मार्केट गलत हो गया और मेरा एसएल हो गया। लेकिन वो लोग ये कभी नहीं सोचते हैं कि मार्केट जो है वो ठीक है, गलत मैं हूं इसलिए मेरा एसएल हो गया है। अगर आप बहुत सारा ग्रुप को फॉलो करते हो तो आपको ये जरूर पता होगा, आप उसमें देखोगे कि बहुत सारा लोग जो है एसएल होने के बाद ऐसा ही बोलेंगे कि मैं ठीक था, मैंने ट्रेड ठीक ठाक ही लिया, मार्केट गलत था। लेकिन दोस्तों मार्केट गलत हो ही नहीं सकता है, क्योंकि मार्केट अकेला कोई नहीं चलाता है। ये एक जो है मतलब बहुत बड़ा चीज है मार्केट। तो फ्रेंड्स देख लेते हैं कि ये मिस्टेक जो है लोग क्यों करते हैं।
पहला चीज है दोस्तों ईगो। ये जो ईगो है ना, ego comes in their mind that they can not be wrong. ये जो है मतलब एक ह्यूमन बीइंग के अंदर जब कोई ईगो आ जाता है कि भाई मैं तो गलत हो ही नहीं सकता हूँ, तो वो कैसे कोई मिस्टेक को अपना एक्सेप्ट करेगा, क्योंकि वो तो ये पकड़ के बैठा हुआ है कि उनके जरिए कोई मिस्टेक हो ही नहीं सकता है। तो दोस्तों अगर आपको सीखना है, मार्केट में सक्सेसफुल होना है, तो आपका जो ईगो है ना, इसको साइड में रख के आप मार्केट में काम कीजिए। यहाँ पे ईगो नहीं चलता है, मार्केट आपका ईगो को नहीं देखेगा। दूसरा जो चीज है, they start blaming operators for hunting their stop loss. ये भी आप बहुत बार सुने होंगे कि भाई जो ऑपरेटर्स है उसने मेरा Stop-loss को हिट कर दिया। दोस्तों ये जो है एक वेग कॉन्सेप्ट है और मुझे लगता है ये जो कॉन्सेप्ट है दोस्तों, ये ऑपरेटर्स का जो कॉन्सेप्ट है, ये वो लोग क्रिएट किया है, मतलब कुछ यूट्यूब मेंटर्स या यूट्यूब मेंटर्स बोलने से भूल होगा, मतलब यूट्यूब में जो लोग share market के बाबा होके बैठे हुए हैं, वो लोग इसको क्रिएट किया है अपना जो फॉल्ट है उसको हाइड करने के लिए। भाई कुछ भी हो जाए ऑपरेटर्स के ऊपर अपना दोष दे दो कि भाई ऑपरेटर जो है वो मेरा Stop-loss खा गया। भाई आप मार्केट में क्या आप अकेला ट्रेड कर रहे हो क्या? यहाँ पे करोड़ों लोग ट्रेड कर रहे हैं। तो ऑपरेटर्स का कोई ऐसा आपके साथ कोई जाती दुश्मनी नहीं है कि आपका जो एसएल है उसी को खाने के लिए वो आएगा। तो दोस्तों ये जो कॉन्सेप्ट होता है ना ऑपरेटर्स का कॉन्सेप्ट, ये अपना जो फॉल्ट है उसको छुपाने के लिए यूज किया जाता है। तो फ्रेंड्स चलिए देख लेते हैं कि ये सब का सॉल्यूशन क्या है। तो दोस्तों पहला जो सॉल्यूशन है, आपको ये याद रखना है, mind that the first step of correcting a mistake is to accept the mistake. अगर आपको प्रॉफिटेबल होना है stock market पे, तो पहला जो स्टेप आपका होना चाहिए वो ये है कि आपका जो मिस्टेक है उसको आप एक्सेप्ट कीजिए कि मैंने गलती किया, मैंने गलत जगह पे Stop-loss डाला तो इसलिए मेरा Stop-loss गया है। ऑपरेटर्स को ब्लेम करना छोड़िए, ये पहला स्टेप है करेक्शन का। दूसरा जो चीज है दोस्तों, जैसे मैंने बोला, stop blaming operators for hunting your stop loss, they do not have any personal problems with you. तो ऑपरेटर्स को ब्लेम मत कीजिए, उन लोगों का कोई पर्सनल दुश्मनी आपसे नहीं है। अगर आप ठीक जगह पे Stop-loss प्लेस करेंगे या ठीक टाइम पे आप ट्रेड से एंटर या एग्जिट करेंगे तो आपका Stop-loss कभी नहीं जाएगा, या जाएगा भी तो बहुत कम जाएगा। और थर्ड है, review your loss making trades to find out possible reason for stop loss it. आपको जैसे मैंने पहले भी बताया, इससे पहले का जो मिस्टेक है उसमें भी बताया कि आपका जितना भी लॉस मेकिंग ट्रेड्स है उसको आप रिव्यू कीजिए और देखिए कि आपका कौन सा मिस्टेक ऐसा हो गया कि आपका Stop-loss चला गया। अगर आप अपना मिस्टेक को एक्सेप्ट करेंगे तभी जाके आप उसको करेक्ट कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स चलिए जाते हैं अगले टॉपिक पे।
तो फ्रेंड्स, ट्वेंटी थर्ड जो मिस्टेक है वो है start trading career in mobile device. मुझे पता है कि अभी जो मतलब जितने सारे ब्रोकर्स हैं सबका जो है मोबाइल एप्लीकेशन है, और मैक्सिमम जो लोग हैं जो बिगिनर्स हैं वो भी मोबाइल में ही अपना सॉफ्टवेयर जो है उसको इंस्टॉल करके उसी से ट्रेड करने का कोशिश करते हैं। तो दोस्तों ये बहुत ही खतरनाक चीज़ है। कोई भी बिगिनर के लिए मोबाइल डिवाइस जो होता है दोस्तों ये बहुत ही खतरनाक साबित होता है। इसका रीज़न दोस्तों मैं आपको बोलूँगा कि क्यों ये खतरनाक है। तो चलिए देख लेते हैं कि ये मिस्टेक लोगों से क्यों होता है। Mostly because it's convenient to do trading on the go. मतलब trading को आप कभी भी कहीं भी कर सकते हैं। ये कन्वीनियंस है मोबाइल डिवाइस के साथ। मतलब आपको कोई लैपटॉप कैरी नहीं करना पड़ेगा, डेस्कटॉप के सामने बैठना नहीं पड़ेगा। हाथ में एक छोटा सा मोबाइल है भाई, उसी से बात कर रहा हूँ, उसी से सब कुछ कर रहा हूँ, तो उसी में से ट्रेड डाल दे रहा हूँ। तो ये जो कन्वीनियंस है दोस्तों, इसके लिए लोग जो है मोबाइल पे ट्रेड करने का कोशिश करते हैं। दोस्तों दूसरा चीज है, they can trade without sitting in front of a monitor for a long period of time. मतलब आप जो है मतलब इससे क्या होता है, आप कहीं भी एक मॉनिटर के सामने एक लंबे टाइम से बैठ के चार्ट को ऑब्जर्व करके ट्रेड करने का जरूरत नहीं पड़ता है। तो ये भी वही हो गया दोस्तों कि कन्वीनियंस, मतलब आप जो है फटाफट फटाफट ट्रेड डाल सकते हैं, आपको ज़्यादा टाइम जो है मॉनिटर के सामने बैठ के ट्रेड करने का ज़रूरत नहीं है। आप कहीं पे गाड़ी पे जा रहे हो, बस पे जा रहे हो, टैक्सी करके जा रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, मतलब कुछ भी काम कर रहे हो, उसके साथ साथ आप ट्रेड कर सकते हो। तो फ्रेंड्स ये अभी मैं बोलूँगा कि इसका क्या साइड इफेक्ट है और क्या है। तो दोस्तों जो सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन में मैं इसका साइड इफेक्ट बोल रहा हूँ कि mobile applications are not very good for learning और डूइंग प्रॉपर टेक्निकल एनालिसिस। मतलब दोस्तों जो मोबाइल का एप्लीकेशन होता है ना दोस्तों, वो एक्सपर्ट लोगों के लिए है जिसके पास बहुत अच्छा नॉलेज है, जिनको ज़्यादा चार्ट देखने का ज़रूरत नहीं पड़ता है, जिनको पता है कि भाई मुझे कहाँ पे कब ट्रेड डालना है, उन लोगों के लिए ठीक है। क्योंकि दोस्तों जो मोबाइल एप्लीकेशन होता है वो एक टेक्निकल एनालिसिस के लिए, मतलब टेक्निकल एनालिसिस करने के लिए या लर्निंग के लिए अच्छा नहीं होता है। उसका जितना छोटा सा स्क्रीन होता है जो होता है उसमें एनालिसिस करना बहुत ही मुश्किल होता है। तो दोस्तों इसका सॉल्यूशन ये है कि you must do technical analysis in desktop और लैपटॉप ओनली। मतलब आपको अगर ट्रेड डालना है फिर भी आप मोबाइल एप्लीकेशन से डाल दो, लेकिन आपको जब टेक्निकल एनालिसिस करना है, लर्निंग करना है, तो वो आपको डेस्कटॉप या लैपटॉप में ही करना चाहिए। मोबाइल एप्लीकेशंस में आपको कभी भी टेक्निकल एनालिसिस नहीं करना चाहिए अगर आप बिगिनर हो तो।
दूसरा चीज है दोस्तों, use mobile devices to place और monitor trades only if you know the exit entry points. मतलब दोस्तों आपको अगर एग्जिट और एंट्री पॉइंट मालूम है तो आप एक मोबाइल डिवाइसेस को जो है ट्रेड प्लेस करने के लिए यूज कर सकते हो, जैसे मैंने ये चीज़ पहले भी बोल चुका हूँ। लेकिन कभी भी मोबाइल डिवाइसेस पे कोई भी एनालिसिस नहीं हो सकता है। अगर आप बहुत एक्सपर्ट हो तो आप कर सकते हो, लेकिन जो बिगिनर्स है, जो लॉस करते हैं मार्केट में, उन लोगों के लिए ये एक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि मुझे पता है मैक्सिमम लोग जो है जो लॉस करते हैं वो लोग मोबाइल डिवाइस पे ही करते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए जाते हैं अगले टॉपिक पे। जो ट्वेंटी फोर्थ मिस्टेक है दोस्तों बिगिनर trader के लिए, वो है trading ऑन अदर्स एनालिसिस, चाहे वो टेलीग्राम हो, टीवी हो या यूट्यूब हो। मैक्सिमम लोग दोस्तों क्या करते हैं, बहुत सारा मतलब मल्टीपल जो टेलीग्राम चैनल है उसमें सब्सक्राइब करके रखते हैं, मल्टीपल यूट्यूब चैनल में सब्सक्राइब करके रखते हैं, टीवी चैनल देखते रहते हैं, सीएनबीसी वगैरह, और देख के क्या करते हैं, दूसरे लोग जो एनालिसिस करते हैं, दूसरे लोग जो एनालिसिस डालते हैं कि यहाँ पे एंट्री करना है, वहाँ पे एग्जिट करना है, वो आंख बंद करके उसी लेवल पे एंट्री एग्जिट करने का कोशिश करते हैं। या आप बोल सकते हो वो कोई एडवाइजरी सर्विस ले लिया कि जहां से कॉल आता है उसको व्हाट्सएप में कि भाई यहाँ पे एंट्री कर लो, यहाँ पे एग्जिट कर दो। तो दोस्तों ये बहुत ही खतरनाक चीज होता है, क्योंकि सामने वाला जो आदमी है वो क्या सोच के एनालिसिस कर रहा है वो आपको भी नहीं पता है, और जो मार्केट अवार्ड है उसमें आपको जो है वो बता भी नहीं सकता है कि शायद वो खुद एग्जिट कर जाए किसी जगह पे, लेकिन वो आपको बताते हुए वो देर करेगा, क्योंकि पहले वो अपना एग्जिट करेगा ना, फिर आपको बताएगा कि आपको एग्जिट करना है। तो आपको ये पता नहीं होता है कि वो कौन सा मेंटालिटी लेके या कौन सा तरीके से एनालिसिस करके वो आपको बता रहा है कि भाई यहाँ पे बाई सेल करना है, वो तो सिर्फ उसको पता है। ऐसा भी हो सकता है कि नेक्स्ट डे मार्केट जो है ऐसा ओपनिंग दे दिया या प्राइस का ऐसा मूवमेंट हो गया कि वो ट्रेड जो है वैलिड ही नहीं रहा, लेकिन आप तो वो ट्रेड करोगे और लॉस करोगे। तो फ्रेंड्स देख लेते हैं कि ये चीज जो है लोग क्यों करते हैं। तो पहला जो चीज है दोस्तों, जो पहला कारण है वो है they lack self confidence to take own decision. मतलब मैक्सिमम जो लोग होते हैं, trader होते हैं, उन लोगों के पास सेल्फ कॉन्फिडेंस का बहुत अभाव होता है। वो लोग कभी भी अपना डिसीजन खुद नहीं ले पाते हैं, चाहे वो टेक्निकल एनालिसिस जानते हो, उसको पता है कि भाई ये शेयर जो है ये ऊपर जाएगा, लेकिन अगर कोई यूट्यूब चैनल में या कोई टेलीग्राम चैनल में उसको दिख गया ना कि ये शेयर जो है उसने कोई सेल के लिए दे दिया है, तो अपना डिसीजन छोड़ के जो है उस स्टॉक को सेल कर देगा, क्योंकि उनको टेलीग्राम में या यूट्यूब में वो दिखाई दिया। तो लैक ऑफ सेल्फ कॉन्फिडेंस जो होता है ना दोस्तों, ये बहुत ही एक खराब चीज होता है कोई trader के लिए।
दूसरा चीज है दोस्तों, they need quick money without doing hard work. क्योंकि आपको अगर नेक्स्ट डे ट्रेड करना है तो होमवर्क तो करना पड़ेगा ना, जैसे कि मैंने बोला। लेकिन लोग क्या करते हैं, होमवर्क तो करते नहीं है क्योंकि उसमें बहुत मेहनत लगता है। तो उन लोगों को जो है क्विक मनी चाहिए, एकदम फटाफट मनी चाहिए, लेकिन कोई भी हार्ड वर्क किए बिना। तो ये भी एक कारण होता है कि वो लोग बहुत सारा टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन होके बैठे रहते हैं कि कब कहाँ पे कोई कॉल आ जाए, या बहुत सारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लेते हैं, टीवी चैनल देखते हैं कि कब कहाँ पे कोई बाई सेल के लिए बोल दे और मैं आंख बंद करके उसी में डाल दूंगा। तो फ्रेंड्स देख लेते हैं इसका सॉल्यूशन क्या है। तो जो पहला सॉल्यूशन है दोस्तों, start learning the technical analysis and give time for learning. तो दोस्तों आपको जो है टेक्निकल एनालिसिस खुद को लर्न करना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा। और दोस्तों ये सीखने के लिए आपको टाइम देना पड़ेगा, हार्ड वर्क करना पड़ेगा, क्योंकि ये कोई एक दिन का काम नहीं है कि आप कोई एक दिन में कोई मेंटर के पास चले गए, उसके पास जाके कोई एक मतलब लाइन ड्रॉ करना सीख लिए कि भाई यहाँ पे सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रॉ कर दो, यहाँ पे ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दो और आपका काम हो गया। दोस्तों ऐसा नहीं होता है, ये कोई एक दिन का काम नहीं है, इसमें बहुत मेहनत लगता है और वो मेहनत आपको करना पड़ेगा अगर आप मार्केट में प्रॉफिटेबल होना चाहते हो तो। अगर आपको लॉस ही करना है तो आपको ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आपको प्रॉफिटेबल होना है तो आपको ये सब करना पड़ेगा। दूसरा चीज़ है दोस्तों, mind that there is no alternative to hard work. आपको ये दिमाग में भर लेना है कि हार्ड वर्क के सिवा कुछ नहीं होगा और हार्ड वर्क का जो है कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है, इसका कोई भी दूसरा विकल्प नहीं है आपके हाथ में। और जो थर्ड चीज है दोस्तों, stop trading on others advice. दूसरे के पास से एडवाइस लेके ट्रेड करना बंद कीजिए। ये नहीं बंद करेंगे ना तो आपका जो अकाउंट है वो दिन ब दिन नीचे ही जाएगा। हालांकि ये जो पॉइंट है ये मुझे सबसे पहले लिखना चाहिए था कि stop trading on others advice, लेकिन इसको मैंने बाद में ही लिखा क्योंकि इसको मुझे समझाना था आपको कि दोस्तों जो लोग होते हैं, मतलब जो भी लोग हैं, उनके एडवाइस पे ट्रेड करना बंद कीजिए। आप मेरा भी चैनल फॉलो करते हैं तो मैं भी वहां पे जो कुछ भी पोस्ट करता हूं उसको स्टडी पर्पस के लिए यूज कीजिए, उसके ऊपर ट्रेड मत कीजिए। क्योंकि आपको अगर ये चीज एक बार आ गया ना कि मैं दूसरे के जो टिप्स है उस पर ट्रेड करूंगा तो आप कभी भी कुछ सीख नहीं पाएंगे। तो फ्रेंड्स चलिए जाते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। तो फ्रेंड्स जो ट्वेंटी फिफ्थ पॉइंट है, do not seek any mentorship even after repeated failures. मतलब दोस्तों जो लोग ट्रेड नहीं कर पाते हैं उन लोगों के दिमाग में और एक चीज होता है कि भाई stock market में जो भी सिखाता है जो भी लोग यहाँ पे मेंटरशिप प्रोवाइड करते हैं सब फ्रॉड है। अगर कोई पैसा लेके सिखा रहा है तो वो फ्रॉड है। मुझे तो यहाँ पे फ्री पे ही सीखना है सब जगह पे। तो दोस्तों ये चीज़ जो है लोगों के दिमाग में भर गया है। कुछ लोग जो है, मैं मानता हूँ कि कुछ लोग जो है खराब है, वो लोग पैसे के चक्कर में ही करते हैं ये सब, लेकिन सब लोग खराब नहीं होता है। और कुछ टेलीग्राम ग्रुप ऐसे हैं जो लोग इनके दिमाग में भर देता है कि भाई जो भी पैसा लेता है मेंटरशिप के नाम पे वो खराब है, अगर कोई अच्छा बंदा है मेंटरशिप देना चाहता है तो वो फ्री में देगा। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं होता है। कोई अगर मेंटरशिप देगा भी वो फ्री में कैसे देगा, उसका भी तो कुछ कॉस्ट तो आएगा ना। मैं ये छोड़ दिया कि वो टाइम दे रहा है, उसका टाइम का तो एक कॉस्ट होगा, वो मैं अगर छोड़ भी देता हूँ तो भी वो अगर मेंटरशिप प्रोवाइड करते हैं तो उसके लिए उसको कुछ सर्विस खरीदना पड़ता है, वेबिनार का सर्विस खरीदना पड़ता है। फिर दोस्तों उसका कुछ इलेक्ट्रिसिटी बिल आएगा, कुछ उसका ब्रॉडबैंड का चार्जेस आएगा। मैं उसका टाइम का बात तो छोड़ ही दिया कि वो अपना फैमिली का जो टाइम है, मतलब फैमिली को जो टाइम देना चाहिए वो टाइम से काट के आपको टाइम दे रहा है। उनका टाइम छोड़ के भी तो कुछ कॉस्ट तो आता ही ना। तो ये सब कॉस्ट कहाँ जाएगा? अगर जो मेंटर है वो आपको फ्री में क्यों सिखाएगा? आप उनका भाई तो हो नहीं। अगर आप उनके रिलेटिव होते तब भी मैं सोच लेता, लेकिन आप तो उनका रिलेटिव नहीं हो ना, तो वो अपने पॉकेट से पैसा देके आपको क्यों सिखाएगा? तो फ्रेंड्स चलिए देख लेते हैं कि ये सब चीज़ क्यों होता है। First of all they do not accept their mistakes. दोस्तों ये चीज़ मैंने पहले भी बोल दिया है कि एक ईगो फैक्टर होता है। लोग जो है रिपीटेडली फेलियर होते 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 भी अपना मिस्टेक्स को जो है वो लोग एक्सेप्ट नहीं करते हैं। वो लोग हर टाइम पे यही सोचते हैं या तो ऑपरेटर उनका Stop-loss खा गया, नहीं तो मार्केट गलत है, वो सही है। तो ये चीज़ दोस्तों साइड में रखना पड़ेगा। दूसरा चीज़ है दोस्तों, they think that spending money for learning is a waste of money. Maximum लोगों के दिमाग में यही रहता है कि जो मैं स्पेंड करूंगा, पैसा जो दूंगा किसी के पास सीखने के लिए, वो वेस्ट ऑफ मनी है, उसको मुझे देना ही नहीं है। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है। आप अगर छोटे से भी आप मतलब आपके अगर बच्चे हैं या आप अपना बचपन को भी याद करोगे तो अगर आप स्कूलिंग कर रहे हो कुछ सीखने के लिए, वहाँ पे भी दोस्तों सब कुछ फ्री में नहीं होता है। आपका बच्चा अगर अच्छा कोई स्कूल में जाता है तो स्कूल का भी एक फीस होता है, वो फीस आपको देना पड़ता है। तो आप क्या बोलोगे कि आपके बच्चे का जो लर्निंग है उसके लिए आप जो खर्चा कर रहे हो वो वेस्ट ऑफ मनी है। तो आपके जो लर्निंग है, आपके लर्निंग के लिए अगर आप पैसा खर्चा करते हो तो आपको ये क्यों लगता है कि वो वेस्ट ऑफ मनी है? जो थर्ड पॉइंट है दोस्तों, they can not decide who is mentor is genuine and who is not. दोस्तों इसके बारे में मैंने पहले भी जो तीन वीडियो बनाया है उसमें भी मैंने डिस्कस कर चुका हूँ कि हाँ ये बात सही है कि जो यूट्यूब में आप लोग मेंटर को देखते हैं, मतलब बहुत सारा मेंटर यहाँ पे बढ़ गया है, तो सब जो है जेन्युइन नहीं होता है। लेकिन दोस्तों आपको जो है कुछ एट्रीब्यूट देख के आपको समझना पड़ेगा कि कौन सा जो मेंटर है वो जेन्युइन है, कौन सा जो मेंटर है वो फ्रॉड है।
और उसका बहुत सारा आइडेंटिफिकेशन भी मैंने पिछले वाला वीडियो में दे दिया है। मतलब जो पहला तीन वीडियो है उसमें भी मैंने बहुत कुछ बोला है कि आप कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हो एक अच्छे मेंटर को। तो फ्रेंड्स देख लेते हैं सॉल्यूशन। तो दोस्तों जो सॉल्यूशन है पहला, if you feel that you are making too much mistakes then consult a mentor for advice. दोस्तों अगर आपको लगता है कि आप बहुत सारा mistakes कर रहे हो, आपको हर एक ट्रेड लॉस में जा रहा है, तो आप ज़रूर कोई मेंटर से कांटेक्ट कीजिए और कंसल्ट कीजिए। इसमें कोई बुराई नहीं है, इसमें कुछ नहीं है दोस्तों, टीचर सबके लिए ज़रूरी होता है। दूसरा चीज़ है दोस्तों, from the childhood your guardians और you has to spend for your schooling और in college, so it's same for the stock market. जैसे कि मैंने ये पहले भी आपको बोला कि अगर आपके बच्चे हैं, ये आप जब बच्चे थे तब भी आपका जो स्कूलिंग था, आपका जो कॉलेज लाइफ था, उसके लिए आपको पैसा देना पड़ा, जो ट्यूशन फी है वो आपको देना पड़ा। ये फ्री में नहीं होता है दोस्तों। सब कोई फ्री में ये ढूंढने का कोशिश करते हैं, लेकिन सब कुछ फ्री में नहीं मिलता है। जैसे स्कूलिंग में था, जैसे कॉलेज लाइफ में था, आपको ट्यूशन फी देना पड़ता था, यहाँ पे भी ट्यूशन फी आपको देना पड़ेगा, तब जाके आप कुछ सीख पाओगे। जो थर्ड चीज है दोस्तों, choose your mentor wisely, take time to verify and choose your right mentor. मतलब दोस्तों आप जब मेंटर चूज करोगे तो ठंडे दिमाग से सोच के समझ के फिर चूज कीजिए। आप टाइम लीजिए, ऐसा नहीं है कि आज आपने सोचा कि किसी के पास आपको एडमिशन लेना है और कल ही एडमिशन ले लिया। आप उनको ऑब्जर्व कीजिए, कुछ दिन, कुछ दिन ऑब्जर्व कीजिए, उनका चैनल को ऑब्जर्व कीजिए, देखिए वो आदमी कैसा है। फिर आप ये सब देख के डिसाइड कीजिए कि वो एक राइट मेंटर है या नहीं। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक टिप दे सकता हूँ, आप देखिए, avoid YouTube mentors who post big profit screenshot और fake student reviews. These are easy to manipulate and they will never post any negative review और लॉस इन their channel. दोस्तों मोटा मोटा बात यह है कि जो यूट्यूब मेंटर बन के बैठे हुए हैं, आप उनको ऑब्जर्व कीजिए, देखिए कि वो क्या लंबा लंबा बहुत बड़ा बड़ा स्क्रीनशॉट पोस्ट करता है अपना प्रॉफिट का, या अपना स्टूडेंट रिव्यू पोस्ट करता रहता है कि बाद मेरा ये स्टूडेंट ये बोला, वो स्टूडेंट वो बोला, कि जो ये सब जो लक्षण होता है ना दोस्तों, ये फ्रॉड मेंटर का लक्षण होता है। क्योंकि दोस्तों जो लोग ऐसे प्रमोट कर रहे हैं अपना बिग स्क्रीनशॉट देके, मतलब बिग प्रॉफिट का स्क्रीनशॉट देके या स्टूडेंट रिव्यू देके, वो आपको लगता है कि कभी भी नेगेटिव चीज कोई पोस्ट करेगा। अगर उनका कोई लॉस हुआ है वो लॉस ट्रेड वो पोस्ट करेगा यूट्यूब में? नहीं करेगा ना।
अगर उनका कोई स्टूडेंट जो है मतलब शायद वो सौ स्टूडेंट को टीचिंग कर चुका है, अगर उनका कोई स्टूडेंट नेगेटिव फीडबैक देगा कि सर आपका जो स्टडी था उसको फॉलो करके भी मेरा लॉस हो रहा है, तो क्या वो पोस्ट करेगा? कुछ कुछ लोग तो ऐसा है, मैं यहाँ पे नाम नहीं करना चाहता हूँ, कुछ कुछ चैनल ऐसा है मैंने देखा है कि हर टाइम पे स्टूडेंट का रिव्यू पोस्ट करता है, लेकिन उसमें भी बहुत सारा गलती होता है। अगर वो गलती ध्यान ध्यान से आप देखेंगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा कि वो फेक रिव्यू है। और जो स्टूडेंट रिव्यू पोस्ट करता है वो कभी भी आपको लगता है कि कोई नेगेटिव रिव्यू पोस्ट करेगा, नहीं करेगा ना। अगर सौ में से दो बंदा उसको अच्छा बोलेगा तो वो दो बंदे का जो पोस्ट है वही पोस्ट करेगा, बाकी 98% अगर उसको खराब बोलेगा तो वो 98 जो रिव्यू है उसको पोस्ट नहीं करेगा। तो दोस्तों ये सब आपको देखना है। अगर मेंटर चूज करना है तो देखिए कि क्या वो लंबा लंबा प्रॉफिट स्क्रीनशॉट दे रहा है कि भाई मैंने एक लाख रुपया कमा लिया, दो लाख रुपया कमा लिया, या क्या वो दिन ब दिन जो है फेक स्टूडेंट रिव्यू दे रहा है। तो ये सब जो होता है एक फेक मेंटर को आइडेंटिफाई करने के लिए काफी होता है। तो फ्रेंड्स चलिए जाते हैं हम लोग के अगले टॉपिक पे, एकदम लास्ट टॉपिक पे। तो फ्रेंड्स लास्ट टॉपिक है एफएक्यू, और आज का जो क्वेश्चन है, can you help me to develop right psychology. दोस्तों बहुत लोग ये मुझे पूछते हैं, मतलब मेरा जो पहला तीन वीडियो है उसके बाद बहुत लोग मुझे पूछे हैं कि मैं क्या उन लोगों को हेल्प कर सकता हूँ राइट साइकोलॉजी डेवलप करने के लिए। तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो है yes, you may join me in my Telegram channel. I use to post many things there to develop proper psychology for my subscribers. दोस्तों आपको अगर प्रॉपर साइकोलॉजी डेवलप करना है आहिस्ता आहिस्ता, तो आप मेरा जो टेलीग्राम चैनल है उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो के नीचे और डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पे आपको मिल जाएगा। और उस टेलीग्राम चैनल में एक डिस्कशन बोर्ड भी है, वहां पे आपका कोई भी डाउट है तो आप डिस्कशन बोर्ड में ज्वाइन करके उसको पोस्ट करके डाउट क्लियर कर सकते हो। और उसके लिए मैं कोई भी चार्जेस नहीं लेता हूँ, ये एकदम फ्री है। और वहाँ पे मैं जो है टेलीग्राम चैनल पे बहुत कुछ पोस्ट करता हूँ लर्निंग के लिए। ऐसा नहीं है दूसरा जो लोग मतलब दूसरा जो मेंटर लोग है, यूट्यूब मेंटर्स जो है, वो लोग जैसे पोस्ट करते हैं कि कॉल पोस्ट करते हैं, मतलब एक साथ पाँच छः कॉल पोस्ट कर दिया, तो ऐसा चीज़ मेरा टेलीग्राम चैनल में आपको नहीं मिलेगा। लेकिन जो मिलेगा वो एडुकेशनल पर्पस मिलेगा और वो आपको जो है शिक्षा देने के लिए मैं वहाँ पे देता हूँ। तो आप ये सोच के मत आइए कि आपको बहुत सारा कॉल मिलने वाला है। अगर आपको प्रॉपर साइकोलॉजी डेवलप करना है, प्रॉपर टेक्निकल एनालिसिस का नॉलेज डेवलप करना है, तब आप हम लोगों का जो टेलीग्राम चैनल है उसको आप जरूर ज्वाइन करें। वहाँ पे ये सब कुछ हम लोग फ्री में प्रोवाइड करते हैं हम लोगों के सब्सक्राइबर के लिए।
तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को यूट्यूब में ज़रूर लाइक करें और फेसबुक, ट्विटर ये सब जगह पे शेयर करें। और दोस्तों, ऐसी एजुकेशनल वीडियो रेगुलर बेसिस पे पाने के लिए हम लोग का जो यूट्यूब चैनल है इसको आप जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आने वाला हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और फ्रेंड्स, अंत में मैं यही बोलूँगा, thank you for watching this video, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही लंबा बना है। अगर आपने इसको इस एंड तक देखा है तो आपको मेनी मेनी थैंक्स कि आपने पूरा वीडियो जो है मन लगा के देखा है। तो दोस्तों, आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले एजुकेशनल वीडियो में।